जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब फैमिली पर। CRPF सेंट्रल रिजर्व पुलिस में एसआई एंड हेड कांस्टेबल के पदों पर आपकी जो भर्ती होने वाली है, इसका ऑनलाइन फॉर्म आपको mobile se किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, आज इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। चैनल पर अगर आप पहली बार आए, इसी तरीके की गवर्नमेंट वैकेंसी की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको बता दें, सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, उसके बाद लिंक हम जैसे इसका ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा देंगे, उस पर जाकर आपको सिंपली क्लिक करना है तो इस पेज पर आप पहुंच जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करने के बाद रजिस्टर का ऑप्शन टू रजिस्टर का ऑप्शन मिलेगा। फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो क्लिक here के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे हम क्लिक here के ऊपर क्लिक करते हैं तो कुछ नया इंटरफेस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन मिलेंगे। उसके बाद सिंपली यहाँ पर जो भी डिटेल्स यहाँ पर दी गई है, इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, उसके बाद पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो सिंपली यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी पोस्ट नेम टाइप कर सेलेक्ट कर लेना है। सिंपली हम अपनी पोस्ट नेम सेलेक्ट कर लेते हैं। हेड कांस्टेबल यहाँ पर करना है तो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल हम यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद पोस्ट कोड यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाता है। उसके बाद कैंडिडेट का नाम यहाँ पर फिलअप करना है एंड उसके बाद यहाँ पर कैंडिडेट का mobile number, confirm mobile number यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस जो रहेगा अल्टरनेटिव नंबर आपको डालना है, दूसरा नंबर यहाँ पर डाले, इस बात का विशेष ध्यान रखें। उसके बाद ईमेल आईडी यहाँ पर टाइप करना होगा, कंफर्म ईमेल आईडी करें। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर डिक्लेरेशन दिया गया है तो I agree और कैप्चा फिलअप करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको जो यहाँ पर कैप्चा वेरीफाई करने के बाद सही कैप्चा आपको टाइप करना है। उसके बाद री वेरीफाई के ऊपर सिंपली आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद सिंपली इस तरीके का इंटरफेस आपको री वेरीफाई करने के बाद अलर्ट का ऑप्शन आएगा तो सिंपली इसके ऊपर ओके के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो कुछ नया इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, जहां पर सिंपली आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाएगा। उसके बाद जहां एप्लीकेंट के पूरी कंप्लीट डिटेल्स यहां पर आ जाएगी। उसके बाद अगर हम बात करें तो सिंपली आपको जाना है गो टू एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप कॉर्नर पर देख सकते हैं गो टू एप्लीकेशन के ऊपर आप जैसे क्लिक करते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, जिसमें simply eligibility criteria and application number आपको देखने को मिलेगा। किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना है तो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद पोस्ट का ऑटोमेटिक आ जाता है। जेंडर सेलेक्ट करना है, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद एज ए नेशनलिटी में एज ए इंडियन यहाँ पर सिलेक्ट आपको कर लेना है। यहाँ पर जो डिटेल्स आपको दी गई है सारी डिटेल्स फिलअप करना काफ़ी ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी है। रिजर्व कैटेगरी के लिए तो उसको भी आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद पर्सनल डिटेल्स यहाँ पर फिलअप करिएगा। Father's name, mother's name, marital status भी यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा। mobile नंबर यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद अल्टरनेटिव ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाता है। उसके बाद आपका प्रेफरेंस टेस्ट स्टेट यहाँ पर सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको सबसे पहले तो स्टेट का ऑप्शन आता है, उसके बाद आता है आपका प्रेफरेंस सिटी का, तो सिटी यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद प्रेफरेंस सिटी सेकंड आपको ऑप्शन मिलता है। अगर आपको फर्स्ट सिटी नहीं मिलती है तो सेकंड सिटी का भी यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया जाता है, स्टेट का भी दिया जाता है। तो इसी तरीके से यहाँ पर अपना प्रेफरेंस आपको सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद डिक्लेरेशन में आप एक्स सर्विसमैन है या नहीं है, इसका येस या नो में आपको सिलेक्ट करना है। एडिशनल में आपसे government retinal three year continue service as a central government services सर्वेंट आप रहे हैं तो इसकी डिटेल्स आपको देना है। तो दो हज़ार ये एस एन ओ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद ये नेक्स्ट है U R A children the development victim and ninety eighty four and यहाँ पर एस एन आपको सिलेक्ट करना है एंड सेवन नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। आपकी सारी पर्सनल डिटेल्स डालने के बाद आपको ऑप्शन मिलता है कम्युनिकेशन डिटेल्स का, तो इसमें यहाँ पर एड्रेस, आपका एड्रेस लाइन में आपको एड्रेस परमानेंट एड्रेस डालना है एंड कॉरस्पॉन्डेंट एड्रेस सारी डिटेल्स यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा। तो एड्रेस में एड्रेस लाइन वन है, इसके बाद आपको कंट्री सेलेक्ट करना है, कौन सी कंट्री यहाँ पर आपको, उसके बाद स्टेट सेलेक्ट करना है, सिटी सेलेक्ट करने के बाद पोस्टल कोड डालना है। तो इसके बाद आपको ऑप्शन आता है ये permanent address and correspondent address as a same आपका है, तो येस या नो आप कर सकते हैं। अगर आपका कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस जो है और परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पर सेम आप कर दीजिएगा, येस का ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद सारे डिटेल्स फिलअप करने के बाद यहाँ पर पोस्टल कोड भी डालना है, सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट एंड स्टेट डालने के बाद सिंपली आपको सेवन नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे कम्युनिकेशन एड्रेस डालने के बाद आपको ऑप्शन मिलता है एजुकेशन एक्सेप्टेंस का, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने मैट्रिकुलेशन अपने टेंथ पास किया उसकी डिटेल्स डालना है। सबसे बस नेम ऑफ बोर्ड यहाँ पर काउंसलिंग काउंसिल का ऑप्शन दिया जाता है, बोर्ड का नाम यहाँ पर लिखना है, पासिंग ऑफ ईयर लिखना है, कौन से ईयर में आपने पास की है। उसके बाद इंस्टीट्यूट का नेम यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद नेक्स्ट आपका है फॉलोइंग इंस्ट्रक्शन जो यहाँ पर दिया गया है कि आप सी जी पी ए में है, आपका परसेंटेज में है, तो परसेंटेज सी जी पी ए जो भी आपको सिलेक्ट यहाँ पर कर लेना है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर परसेंटेज का, यहाँ पर जैसे कि एग्जांपल के लिए आपका परसेंटेज है तो परसेंटेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर ऑप्टेन मार्क्स, मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पर आपको डालना है, परसेंटेज जो मार्क्स रहे। उसके बाद ट्वेल्थ क्लास इंटरमीडिएट की डिटेल्स यहाँ पर आपको फिलअप करना है, पहले मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ की डालना, उसके बाद सेम इसी तरीके से ट्वेल्थ में इंस्टीट्यूट नेम हो गया, उसके बाद आपको फॉलोइंग परसेंटेज आपका परसेंटेज था, सी जी पी ए था, सारी डिटेल्स मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पर फिलअप करने के बाद सेवन नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप सेवन नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं उसके बाद सिंपली दोस्तों आपको education qualification experience fill up करने के बाद सारे डिटेल्स यहाँ पर डालने के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है कि डॉक्यूमेंट अपलोड करना होता है एंड पेमेंट वेरिफिकेशन यहाँ पर पेमेंट आपको सक्सेसफुली करना होता है। अगर हम बात करें इसमें सबसे पहले पासपोर्ट साइज का आपको फ़ोटो है लेना है, यहाँ पर रिसेंट ही फ़ोटो आपका पासपोर्ट साइज का होना चाहिए, ज़्यादा पुराना आपका नहीं होना चाहिए। उसके बाद क्लिक here to upload के ऊपर करके आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे अपने फाइल मैनेजर फाइल में। उसके बाद यहाँ पर फोटो अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड करना होगा। उसके बाद टेंथ के मार्कशीट, ट्वेल्थ के marksheet and upload to यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा। इसी तरीके से अगर हम बात करें इसके नेक्स्ट प्रोसेस की, तो ये सब जेपीजी फाइल में आपको अपलोड करना है, पीडीएफ में आप कर सकते हैं। उसके बाद साइज का विशेष ध्यान रखें, यहाँ पर साइज आप गूगल से किसी भी वेबसाइट पर जाकर अपना फ़ोटो का साइज कम ज़्यादा कर सकते हैं। सक्सेसफुली डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद यहाँ पर आपको पेमेंट डिटेल्स में पेमेंट आपको पे करना होगा। आपका कैंडिडेट का नेम यहाँ पर आ जाएगा एंड हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर रजिस्ट्रेशन फीस आपको पे करना होगा। किसी भी तरीके से आप अपना पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद आपको पेमेंट मोड सेलेक्ट करना है, तो ऑनलाइन सिंपली आप ऑनलाइन का पेमेंट आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद सारे इंपॉर्टेंट जो भी यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, डिक्लेरेशन दिए गए हैं, सभी पर क्लिक करके यहाँ पर टिक आउट करके I agree के ऊपर क्लिक करना है एंड कैप्चा कोड आप सबमिट करके यहाँ पर सिंपली सबमिट के ऊपर कर रहेंगे। उसके बाद आपको प्रीव्यू का ऑप्शन मिलेगा। प्रीव्यू आपका पूरा यहाँ पर डॉक्यूमेंट जो भी आपने डिटेल्स डाली हो उसको प्रीव्यू आप ज़रूर कर लीजिएगा, सारी डिटेल्स आप चेकआउट कर लीजिएगा। उसके बाद फाइनल सबमिट के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करते हैं उसके बाद आप इस पेज पर रिडायरेक्ट हो जाते हैं, जहाँ पर अपना पेमेंट आपको हंड्रेड रुपीज़ जो चार्ज लग रहा है वो डेबिट कार्ड या बैंक के डेबिट कार्ड और अदर बैंक के डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या अदर नेट बैंकिंग के थ्रू आप कर सकते हैं। एस बी I net bank के तो यहाँ पर सबसे बेटर आपके लिए रहेगा जो डेबिट कार्ड का, जो कि जीरो परसेंट चार्जेस पर आपका रहने वाला। अदर जैसे आप कहते हैं नेट बैंकिंग वगैरह तो इन पर आपका चार्जेस लगेगा, तो आप बेटर रहेगा कि आप डेबिट कार्ड से ही अपना पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करते हैं आज के वीडियो CRPF में हेड कांस्टेबल में आपकी हमने कंप्लीट फॉर्म के प्रोसेस आपको बताई किस तरीके से अपने mobile se आप फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इन गवर्नमेंट वैकेंसी की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।